Hello friends, this is Rohit Gupta, welcome to my channel crack competition. आज की इस वीडियो में हम लेके आए हैं एक नई भर्ती के बारे में जो कि CSIR एकदम लेटेस्ट फ्रेश रिक्रूटमेंट आपके लिए इस वीडियो में हम डिटेल में जानने वाले हैं, जिसमें आपकी स्टेनोग्राफर की भी वैकेंसीज रखी गई हैं, जिसमें आपकी junior secretary assistant, junior stenographer की भर्ती आज की इस वीडियो में हम लेके आए हैं। आज से ही इसके एप्लीकेशन स्टार्ट होने वाले हैं और डिटेल में सारी इन्फॉर्मेशन मैं आपको इस भर्ती से रिलेटेड देने वाला हूँ। तो वीडियो को जितने भी लोग देख रहे हैं फर्स्ट ऑफ ऑल लाइक करना है, चैनल पर नए हो तो एक सब्सक्राइब तो बनता है, जिससे कि आने वाली हर एक लेटेस्ट नोटिफिकेशन की अपडेट स्टेनोग्राफर से रिलेटेड और इस वैकेंसी से रिलेटेड आने वाली अपडेट आपको समय समय पर अपलोड कर दी जाए वीडियो चैनल के माध्यम से। आपको सब्सक्राइब करना है, साथ ही बेल आइकन को ज़रूर दबाना है। बात करते हैं CSIR Indian Institute of Petroleum की रिक्रूटमेंट जो कि जो कि Council of Scientific and Industrial Research है और जो कि हरिद्वार रोड देहरादून की आपकी रिक्रूटमेंट रखी गई है। और एडवर्टीजमेंट नंबर जैसे कि आप देख सकते हो ज़ीरो वन दो हज़ार तेईस, दो हज़ार तेईस के एकदम लेटेस्ट रिक्रूटमेंट आज की इस वीडियो में हम लेके आए हैं, जो कि मैंने आपको बता दिया दो ही पोस्ट पर भर्ती है, जिसमें junior secretary assistant and junior stenographer. इसके जो ऑनलाइन एप्लीकेशन है आज से ही स्टार्ट हो जाएंगे, जो कि 9 जनवरी से इसके फॉर्म स्टार्ट हो चुके हैं। और लास्ट डेट की मैं बात करूं तो 30 जनवरी तक का आपको बहुत कम समय देखने को मिलता है। तो जितने भी लोगों को पता चलता है आप अपनी इस इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करो, जिससे कि आपके जो भी फ्रेंड वगैरह उन तो उनको भी ये बेनिफिशियल वैकेंसीज़ का अपडेट मिल सके और वो भी इसके लिए एप्लीकेशन दे सकें। तो विदाउट वेस्टिंग योर टाइम बात करते हैं किस किस पोस्ट पर कितनी भर्ती है, ऑनलाइन एप्लीकेशन देने हैं किस तरीके से देने हैं, वो भी मैं आपको वेबसाइट पर आपको बता देंगे। बाकी लिंक दे दूंगा बाकायदा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप डायरेक्टली आप इसके लिए एप्लीकेशन दे सकते हैं। <clears throat> बात करते हैं आपकी जो भी पोस्ट है जूनियर सेक्रेटरी असिस्टेंट की, डिपार्टमेंट वाइज जो कि जनरल के लिए है। Number of post vacancy junior secretary assistant की 3 पोस्ट हैं, जिसमें लेवल 2 की सैलरी है। लेवल 2 की सैलरी इक्विवेलेंट आपकी एलडीसी के ही बराबर आपकी इसमें सैलरी रखी जाती है। लेवल 2 की सैलरी ही एज लिमिट की अगर मैं बात करूं तो अठारह अठारह से अट्ठाईस साल के जितने भी एप्लीकेशन कैंडिडेट हैं आप इसके लिए एप्लीकेशन दे सकते हैं। बाकी ओबीसी वालों को भी रिलैक्सेशन देखने को मिलता है, लेकिन आपकी जो भर्ती है आपकी एक चीज़ नोटिस ज़रूर करना, मोस्टली वैकेंसी सिर्फ जनरल के लिए ही रखी गई है, तो कोई भी रिलैक्सेशन आपको एज लिमिट में नहीं देखने को मिलने वाला है। तो जूनियर सेक्रेटरी असिस्टेंट की एसएपी में 2 पोस्ट है जनरल कैंडिडेट के लिए और जूनियर सेक्रेटरी असिस्टेंट के लिए एफएनए में आपकी 2 पोस्ट हैं। तो कुल मिला के जूनियर सेक्रेटरी असिस्टेंट की 7 पोस्ट पर आपकी रिक्रूटमेंट है। लेवल 2 की सैलरी है उन्नीस नौ सौ से तिरसठ हज़ार दो सौ के बीच आपकी सैलरी रखी जाने वाली है। कुल मिला के आपकी फिक्स सैलरी भी आपको देखने को मिल रही है, जो कि thirty two thousand two eighty six rupees आपके अकाउंट में क्रेडिट होंगे, जो कि नेट सैलरी आपकी बताई गई है इसमें आपकी। बाकी नेक्स्ट है हमारी स्टेनोग्राफर की जो पोस्ट है, इसमें जूनियर स्टेनोग्राफर की जो भर्ती है 4 पोस्ट पर आपकी रिक्रूटमेंट आपकी इसमें रखी गई है, जिसमें लेवल 4 की सैलरी बयालीस हज़ार से दो बयालीस हज़ार दो सौ चौंसठ रुपये के बीच आपकी जो भी है नेट मंथ पर मंथ की सैलरी आपके अकाउंट में क्रेडिट होगी। मैक्सिमम एज लिमिट 27 साल रखी गई है, 18 से 27 साल के जितने भी आवेदन करता है एप्लीकेशन दे सकते हैं। जनरल के लिए कोई रिलैक्सेशन एज लिमिट में नहीं देखने को मिलता, जैसा कि आप सभी को मालूम ही होगा। जो कि CSIR IIP की आपकी रिक्रूटमेंट है, देहरादून में आपकी जॉब लोकेशन रखी गई है।
बात करते हैं इसकी क्वालिफिकेशन के बारे में, जो कि लोगों को काफ़ी लोगों को कन्फ्यूजन वगैरह है, तो मैं आपकी क्लियर आउट कर देने वाला हूँ। क्योंकि क्वालिफिकेशन की अगर मैं बात करता हूँ जूनियर सेक्रेटरी असिस्टेंट की पोस्ट के लिए, तो आपकी जो भी है बारहवीं पास आपने कर रखी हो, जो कि मैंने बताया था एलडीसी के इक्विवेलेंट हो, आपने ट्वेल्थ पास कर रखी हो। साथ ही आपको पास नॉलेज होनी चाहिए किसकी, टाइपिंग स्पीड की। आपने टाइपिंग सीख रखी हो या फिर आपने खुद ही टाइपिंग करनी आनी चाहिए, लेकिन typing speed must be compulsory बारहवीं पास के बाद। पैंतीस word per minute in English and thirty word per minute in Hindi, मतलब अगर आप इंग्लिश में देना चाहते हो तो पैंतीस वर्ड पर मिनट की टाइपिंग आनी चाहिए, अगर आप हिंदी में देना चाहते हो तो तीस वर्ड पर मिनट की टाइपिंग आनी चाहिए, लेकिन आपकी टाइपिंग स्पीड ज़्यादा होनी चाहिए, तभी आप यहाँ पर पैंतीस की अटैम्प्ट करके अपना सिलेक्शन ले सकते हो। नेक्स्ट बात करते हैं junior stenographer की भर्ती के लिए। इसमें तो ऑलमोस्ट सभी को मालूम ही होता है, बारहवीं पास के साथ साथ आपको जो भी है शॉर्ट हैंड की नॉलेज होती है, वही कैंडिडेट इसके लिए एप्लीकेशन दे सकते हैं और बारहवीं पास के साथ शॉर्ट हैंड आपको आनी ही चाहिए, तो ये मस्ट भी कंपलसरी है। और आपकी जो भी टाइपिंग स्पीड मैंने बता दी आपकी जूनियर सेक्रेटरी असिस्टेंट के लिए, junior stenographer के लिए शॉर्ट हैंड आपकी आनी चाहिए, जो कि इसमें आपका होता है डिक्टेशन होता है एट्टी वर्ड पर मिनट का, जो कि इसके लिए आपको दस मिनट दिए जाते हैं, चाहे आप इसे इंग्लिश में देना चाहें या हिंदी में देना चाहें। वेबसाइट आपकी इस तरीके से विजिबल है W W W dot I I P dot R E S dot in. इस वेबसाइट पर जाके रिक्रूटमेंट सेक्शन में जाके इसके लिए एप्लीकेशन दे सकते हो। मैं लिंक दूंगा डिस्क्रिप्शन में, आप इस रिक्रूटमेंट के लिए एप्लीकेशन दे सकते हो। साथ ही शेयर जरूर करना इस वीडियो को अपने फ्रेंड के साथ, तभी तक ये आगे तक ये नोटिफिकेशन और वैकेंसीज की वीडियो आप सभी तक पहुंच सके टाइम टू टाइम। और वीडियो को लाइक करना और आने वाली हर एक रिक्रूटमेंट की अपडेट आपको सबसे पहले हमारे चैनल के माध्यम से मिले। And thanks for watching this video.